नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। कैसे हो गाइस? आपका अपने YouTube channel Hindustan special में हार्दिक अभिनंदन। आपको पता है दोस्तों, आज 5 सितंबर को टीचर्स डे मनाया जाता है। आज हम जो भी हैं, जो भी हमें ज्ञान प्राप्त है, जिस भी कार्य से जुड़े हुए हैं, वह हमारे टीचर्स की ही बदौलत है। अध्यापक ज्ञान का भंडार होते हैं और इस ज्ञान के भंडार को निम्रतापूर्वक हमें ग्रहण करना चाहिए। Prime Minister Modi जी ने भी मन की बात में टीचर्स को इस समाज का मार्गदर्शक बताया है और उन्होंने विद्यार्थियों को आज के इस कोविड के दौर में किसी माध्यम से भी शिक्षक के बताए हुए मार्ग पर चलने को कहा है। अध्यापक एक दिए के समान खुद को जलाकर हमारे समाज को, हमारे देश को रोशनी देता है। Prime Minister Modi ने मन की बात में टीचर्स और विद्यार्थियों को और क्या कहा, तो चलिए दोस्तों सुनते हैं।
मेरे प्रिय देशवासियो, कुछ दिनों बाद 5 सितंबर को हम शिक्षक दिवस मनाएंगे। हम सब जब अपने जीवन की सफलताओं को, अपनी जीवन यात्रा को देखते हैं, तो हमें अपने किसी न किसी शिक्षक की याद अवश्य आती है। तेजी से बदलते हुए समय और कोरोना के संकट काल में हमारे शिक्षकों के सामने भी समय के साथ बदलाव की एक चुनौती रखती है। मुझे खुशी है कि हमारे शिक्षकों ने इस चुनौती को न केवल स्वीकार किया, बल्कि उसे अवसर में बदल भी दिया है। पढ़ाई में तकनीक का ज्यादा से ज्यादा उपयोग कैसे हो, नए तरीकों को कैसे अपनाएं, छात्रों को मदद कैसे करें, ये हमारे शिक्षकों ने सहजता से अपनाया है और अपने स्टूडेंट्स को भी सिखाया है। आज देश में हर जगह कुछ न कुछ इनोवेशन हो रहे हैं। शिक्षक और छात्र मिलकर कुछ नया कर रहे हैं। मुझे भरोसा है, जिस तरह देश में राष्ट्रीय शिक्षा नीति के जरिए एक बड़ा बदलाव होने जा रहा है, हमारे शिक्षक इसका भी लाभ छात्रों तक पहुंचाने में अहम भूमिका निभाएंगे। साथियो और विशेषकर मेरे शिक्षक साथियो, वर्ष 2022 में हमारा देश स्वतंत्रता के 75 वर्ष का पर्व मनाएगा। स्वतंत्रता के पहले अनेक वर्षों तक हमारे देश में आजादी का जंग, उसका एक लंबा इतिहास रहा है। इस दौरान देश का कोई कोना ऐसा नहीं था जहां आजादी के मतवालों ने अपने प्राण न्योछावर न किए हों, अपना सर्वस्व त्याग न दिया हो। ये बहुत आवश्यक है कि हमारी आज की पीढ़ी, हमारे विद्यार्थी आजादी की जंग, हमारे देश के नायकों से परिचित रहें, उसे उतना ही महसूस करें।
अपने जिले से, अपने क्षेत्र में आजादी के आंदोलन के समय क्या हुआ, कैसे हुआ, कौन शहीद हुआ, कौन कितने समय तक देश के लिए जेल में रहा, ये बातें हमारे विद्यार्थी जानेंगे तो उनके व्यक्तित्व में भी इसका प्रभाव दिखेगा। इसके लिए बहुत से काम किए जा सकते हैं जिसमें हमारे शिक्षकों का बड़ा दायित्व है। जैसे आप जिस जिले में हैं वहाँ शताब्दियों तक जो आजादी का जंग चला, उन आजादी के जंग में वहाँ कोई घटनाएँ घटी है क्या, इसे लेकर विद्यार्थियों से रिसर्च करवाई जा सकती है, उसे स्कूल के हस्तलिखित अंक के रूप में तैयार किया जा सकता है। आपके शहर में स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ा कोई स्थान हो तो छात्र-छात्राओं को वहाँ ले जा सकते हैं। किसी स्कूल के विद्यार्थी ठान सकते हैं कि वो आजादी के 75 वर्ष में अपने क्षेत्र के आजादी के 75 नायकों पर कविताएँ लिखेंगे, नाट्य कथाएँ लिखेंगे। आपके प्रयास देश के हजारों लाखों अनसंग हीरोज को सामने लाएँगे, जो देश के लिए जिए, जो देश के लिए खप गए, जिनके नाम समय के साथ विस्मृत हो गए। ऐसे महान व्यक्तित्वों को अगर हम सामने लाएँगे, आजादी के 75 वर्ष में उन्हें याद करेंगे तो उनको सच्ची श्रद्धांजलि होगी। और जब 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मना रहे हैं तब मैं मेरे शिक्षक साथियों से जरूर आग्रह करूँगा कि वे इसके लिए एक माहौल बनाएँ, सबको जोड़ें और सब मिलकर के जुट जाएँ। मेरे प्रिय देशवासियो, देश आज जिस विकास यात्रा पर चल रहा है, इसकी सफलता सुखद तभी होगी जब हर एक देशवासी इसमें शामिल हो, इस यात्रा का यात्री हो, इस पथ का पथिक हो। आप सब स्वस्थ रहिए, सुखी रहिए। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ अगली मन की बात में फिर मिलेंगे। बहुत-बहुत धन्यवाद। नमस्कार।